नमस्कार, मैं Prachi Gupta, Lalbagh girls inter college के यूट्यूब चैनल की अपनी संगीत की कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो पिछली कक्षा में हमने देखा कि Taal Dadra की तिगुन कैसे बनाई जाती है, कैसे लिखी जाती है और हाथ पर कैसे लगाई जाती है। आज हम Taal Dadra की चौगुन बनाना सीखेंगे। सबसे पहले वही काम करना है जो हमने दुगुन और तिगुन बनाते समय किया था। उतना ही विभाग लिखना है, वही वही मात्राएं लिखनी हैं और उन मात्राओं के नीचे वही चिन्ह लगाने हैं। यानी पहले विभाग में एक, दो, तीन मात्राएं और दूसरे विभाग में चौथी, पांचवी और छठी मात्रा। पहली मात्रा के नीचे सम और चौथी मात्रा के नीचे खाली। आपको हमेशा याद रखना है कि ये सब एक सीध में रहे, कोई भी इधर उधर आगे पीछे बोल या चिन्ह नहीं जा सकता है। अब हमने इसके बाद क्या किया था, हमने दुगुन बनाई थी तो बोलों को दो बार लिखा था और दो दो के जोड़े बनाए थे। फिर हमने तिगुन बनाई, बोलों को तीन बार लिखा और तीन तीन के जोड़े बनाए। इसके बाद अब हम जब चौगुन लिख रहे हैं तो हमने सारे बोलों को चार बार लिखा। ये देखिए, एक बार, फिर यहाँ से आके दो बार, फिर यहाँ से आके तीन बार और ये चार बार। और अब हम चार चार के जोड़े बनाएंगे। एक दो तीन चार, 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 एक दो तीन चार। इन जोड़ों को गिनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः आए। हर बार छः आ रहे थे ना, इस बार भी छः आए। हम इन जोड़ों को नंबर देंगे। एक दो तीन चार पाँच छः। जिस नंबर के नीचे जो जोड़ा आया है उसे उस मात्रा के नीचे छोटा-छोटा लिख देंगे और उसे अर्धचंद्र के चिन्ह से पहले की तरह ही जोड़ेंगे। पहले नंबर के नीचे है धा धी ना धा, तो हम पहली मात्रा के नीचे लिखेंगे धा धी ना धा। दूसरे के नीचे है तू ना धा धी, तो दूसरी मात्रा के नीचे तू ना धा धी। बच्चों, आपको ये ध्यान देना है कि इस बार स्पेस थोड़ा ज़्यादा हो, क्योंकि अब हमें एक मात्रा के नीचे चार बोल लिखने हैं। तीसरे मात्रा के नीचे क्या आएगा, ना धा तू ना, ना धा तू ना। चौथी मात्रा के नीचे धा धी ना धा, धा धी ना धा। पांचवी मात्रा के नीचे तू ना धा धी, तू ना धा धी। छठी मात्रा के नीचे ना धा तू ना, ना धा तू ना। और फिर हमने इसे भी अर्धचंद्र का चिन्ह से जोड़ा और यहाँ पर वापस धा आएगा। इस तरह से ये हमारी चौगुन पूरी हुई। अब हम चौगुन को हाथ पर लगाने का अभ्यास करेंगे। देखिए, दुगुन में हमने एक दो एक दो एक दो एक दो एक दो एक दो ये छंद रखा। तिगुन में एक दो तीन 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 ये छंद रखा। चौगुन में क्या होगा? एक दो तीन चार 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 एक। तो अब बोल के साथ चौगुन करते हैं। धा धी ना धा तू ना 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 धा। इस तरह से ये चौगुन हो गई। तो अब जब हम ठेका, दुगुन, तिगुन और चौगुन एक साथ करेंगे तो वो कैसे होगा, आइए देखते हैं। सबसे पहले ठेका, उसके तुरंत बाद दुगुन, फिर तिगुन और चौगुन। धा धी ना धा तू ना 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 धा। इस तरह से Taal Dadra का ठेका, दुगुन, तिगुन और चौगुन चारों बोली जाएंगी और हम इसका अभ्यास इस तरह से कर सकते हैं। अब आप लोग ये वीडियो देखकर इसका अभ्यास करेंगे अपने हाथ पर भी, और जब मैं असाइनमेंट दूंगी तो उससे आप इसकी दुगुन, तिगुन, चौगुन अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद।